पंजाब में कांग्रेस पार्टी का संकट खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। मंगलवार की सुबह पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू ने वैचारिक मतभेद और सिद्धांतों से समझौता नहीं करने की बात कहकर पद से इस्तीफा दे दिया तो इसके कुछ घंटों बाद ही उनकी समर्थक कैबिनेट मंत्री रजिया सुल्ताना और परगट सिंह ने भी इस्तीफे दे दिया। दोनों नेताओं ने दो दिन पहले ही पंजाब के कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ ली थी। रजिया सुल्ताना सिद्धू के सलाहकार मो मुस्तफ़ा की पत्नी हैं और पंजाब के मलेरकोटला क्षेत्र से पार्टी की विधायक हैं। मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी को भेजे अपने इस्तीफे में रजिया सुल्ताना ने लिखा, मैं रजिया सुल्ताना पीपीसीसी अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू और राज्य भर के लाखों कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ एकजुटता दिखाते हुए पंजाब के कैबिनेट मंत्री पद से इस्तीफा दे रही हूँ। मैं पंजाब के हित में एक कार्यकर्ता के रूप में पार्टी के लिए काम करती रहूँगी। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी जी और राहुल गांधी जी को मेरी और मेरे परिवार पर हमारी ज़रूरत की घड़ी में उनके अनगिनत आशीर्वाद के लिए हृदय से धन्यवाद। उन्होंने कहा कि सिद्धू साहब सिद्धांतों के आदमी हैं। वह पंजाब और पंजाबियत के लिए लड़ रहे हैं, हम हमेशा उनके साथ खड़े रहेंगे। उनके पहले पहले पंजाब कांग्रेस कमेटी के कोषाध्यक्ष गुलजार इंदर चहल ने भी इस्तीफा दे दिया था। हालाँकि इस बीच चर्चा है कि नवजोत सिंह सिद्धू का इस्तीफा पार्टी हाई कमान ने स्वीकार नहीं किया और राज्य कांग्रेस में मचे उथल पुथल को दुरुस्त करने को कहा है।